नमस्कार दोस्तों, I S P C zone में आप सबों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं सोनू कुमार। दोस्तों, मैं आप सबों के लिए हंड्रेड प्रश्न यहाँ पे लेकर के आया हूँ जो कि Current Affairs का है। और ये जो Current Affairs हैं ये एक अप्रैल 2022 से लेकर के एक अप्रैल 2022 से लेकर के एक मई 2023 तक का है। और उसमें से मैं हंड्रेड प्रश्न आप सबों के लिए बेहतरीन हंड्रेड प्रश्न का कलेक्शन किया हूं जो कि आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है। और ये इस हंड्रेड प्रश्न में से बहुत सारे प्रश्न डायरेक्ट आपकी परीक्षा में देखने को मिल जाएगा। तो आप इस हंड्रेड प्रश्न को ज़रूर बनाइएगा। और यदि मेरा वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों से, ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हो सके। और मेरे चैनल पर यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि आगे आने वाला मेरा जितना भी वीडियो हो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। और आपको यदि इसका पीडीएफ प्राप्त करना है तो टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे, वहां से इसका पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। तो चलिए बिना देरी के हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है वह है, किस राज्य सरकार द्वारा ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने के लिए अध्यादेश लाया गया था? तो जो ऑनलाइन जुए होते हैं उसको नियंत्रित करने के लिए अध्यादेश लाने वाला पहला राज्य कौन है? तो वह है तमिलनाडु। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत का पहला ग्रीन स्टील ब्रांड कौन बना है? भारत का पहला ग्रीन स्टील ब्रांड तो यह बना है कल्याणी फॉरेस्ट्री। ठीक है, कल्याणी फॉरेस्ट्री जो है वह भारत का पहला ग्रीन स्टील ब्रांड बना है। अगला है, भारत के पहले इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया है? भारत के पहले इन्फेंट्री संग्रहालय, इसका उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो यह किया गया है महू, जो कि मध्य प्रदेश में है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र कौन बना है? भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र कौन बना है? तो वह बना है धर्मदम, वह ज-, वह कहाँ है? केरल में है। अगला प्रश्न है, लोकायुक्त विधेयक 2022 पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? लोकायुक्त विधेयक 2022 में जो है पारित करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो वह बना है महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है, दिव्यांग लोगों के लिए अलग से दिव्यांग विभाग बनाने की घोषणा करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो वह है महाराष्ट्र। दिव्यांग लोगों के लिए जो है अलग से दिव्यांग विभाग बनाएगा कौन? महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है, भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल फॉर्म किस राज्य के एक बीज फॉर्म के बीज, बीज फॉर्म को घोषित किया गया? तो वह किया गया है केरल को। यहाँ याद रखेंगे, भारत का पहला जो है कार्बन न्यूट्रल फॉर्म किस राज्य के एक बीज फॉर्म की बीज फॉर्म को घोषित किया गया है? तो वह किया गया है केरल को। अगला प्रश्न है, भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पावर एक्सचेंज कौन बना है? तो वह बना है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड। ठीक है, भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पावर एक्सचेंज बना है। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने ऑनलाइन जुए को रोकने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है? तो टास्क फोर्स का, टास्क, टास्क फोर्स का जो गठन किया गया है वह किया गया है मध्य प्रदेश के द्वारा।
ऑनलाइन जुए को रोकने के लिए टास्क फोर्स का गठन मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड द्वारा पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो रिलायंस इंडस्ट्री द्वारा जो है वह भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क यह कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो यह किया जा रहा है चेन्नई में। अगला प्रश्न है, भारत का पहला स्टिकर बेस्ड डेबिट कार्ड किस बैंक ने लॉन्च किया है? यह जो है स्टिकर बेस्ड है डेबिट कार्ड, इसको कौन लॉन्च किया है? तो इसको किया है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने। अगला अगला प्रश्न है, क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय कौन बना है? तो वह बन गया है केरल उच्च न्यायालय। अगला प्रश्न है, भारत की पहली महिला सैनिक स्काई ड्राइवर कौन बनी है? तो भारत की पहली महिला जो है सैनिक स्काई ड्राइवर बनी है लॉन्स नायक मंजू। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत कहाँ से हुई है? तो वह किया गया है बेंगलुरु बेंगलुरु से। यह दक्षिण भारत का जो है पहला वंदे भारत एक्सप्रेस है। अगला प्रश्न है, पूर्वी भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत कहाँ से हुई है? तो यह हुई है हावड़ा से। हावड़ा कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। अगला प्रश्न है, जानवरों के लिए भारत की पहली आईवीएफ मोबाइल यूनिट किस राज्य में शुरू की गई है? तो वह किया गया है गुजरात में। अगला प्रश्न है, पचास वर्षों से अधिक पुराने क्लासिक वाहनों के लिए एक अलग से पंजीकरण प्रक्रिया शुरू करने वाला राज्य कौन बना है? तो वह बन गया है ओडिशा। याद रखेंगे कौन सा राज्य है? ओडिशा। अगला प्रश्न है, किस राज्य में विश्व के पहले ताड़ के पत्ते का पांडुलिपि संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है? ठीक है, ताड़ के पत्ते का जो है पांडुलिपि पांडुलिपि संग्रहालय कहाँ उद्घाटित किया गया है? तो वह किया गया है केरल में। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि पुस्तकालय किस राज्य में बनाया जा रहा है? तो वह बनाया जा रहा है गुजरात में। इसे भी याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, बैंकिंग सेवा में पूरी तरह से डिजिटल होने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो वह बन गया है केरल। अगला प्रश्न है, भारत का पहला केबल सस्पेंशन ब्रिज बजरंग सेतु किस शहर में बनाया जा रहा है? तो बजरंग सेतु किस शहर में बनाया जा रहा है? वह बनाया जा रहा है ऋषिकेश में। अगला प्रश्न है, एनसीईआरटी द्वारा अधिसूचित भारत के पहले राष्ट्रीय मूल्यांकन नियामक का नाम क्या है? तो उसका नाम है प्रकाश। क्या नाम है? प्रकाश। सॉरी, माफ कीजिएगा, उसका नाम है परख। यहाँ पे याद रखेंगे उसका नाम क्या है? परख नाम है। एनसीईआरटी द्वारा अधिसूचित भारत के पहले राष्ट्रीय मूल्यांकन नियामक का क्या नाम है? उसका नाम है परख। अगला प्रश्न है, अंधापन को नियंत्रित करने के लिए नई नीति लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? यहाँ पे ध्यान देंगे, अंधापन को नियंत्रित करने के लिए, तो वह कौन सा राज्य है? वह है राजस्थान। अगला प्रश्न है, किस जिले को देश का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया है? तो वह किया गया है कोल्लम को। कोल्लम कहाँ है? केरल में।
अगला प्रश्न है, प्रोजेक्ट दंतक के तहत सीमा सड़क संगठन के विदेशी असाइनमेंट पर तैनात होने वाली पहली महिला भारतीय सेना अधिकारी कौन बनी है? तो वह बनी है कैप्टन सुरभि जखमोला। ठीक है, इसे आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला सेना अधिकारी कौन बनी है? तो वह बनी है कैप्टन शिवा चौहान। यह जो है सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र मिशन में भारतीय शांति सैनिकों की परेड का नेतृत्व करने वाली भारतीय सेना की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो वह बनी है मेजर जैस्मिन चड्डा। अगला प्रश्न है, ऑनलाइन गेमिंग में भारत का पहला उत्कृष्ट केंद्र किस शहर में स्थापित किया जा रहा है? तो वह किया जा रहा है शिलोंग में। शिलोंग कहाँ है? मेघालय में। अगला प्रश्न है, कौन सा जिला न्यायालय अपने कामकाज की ई प्रणाली शुरू करने वाला पहला जिला बन गया है? तो बन गया है उस्मानाबाद जिला। उस्मानाबाद जिला न्यायालय वह वह कहाँ है? महाराष्ट्र में है। ठीक है, यह जो है ई प्रणाली शुरू करने वाला जो है न्यायालय अपने कामकाज की ई प्रणाली शुरू करने वाला पहला जिला अदालत बना है उस्मानाबाद जिला न्यायालय, यह है महाराष्ट्र का। अगला प्रश्न है, अरुणाचल प्रदेश में स्थापित होने वाली राज्य की पहली केंद्रीय जेल का नाम क्या रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है सुधारकर केंद्र। अगला प्रश्न है, राज्यसभा में उपाध्यक्षों के पैनल में नामित की जाने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो वह बनी है पीटी उषा। अगला प्रश्न है, वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने वाली पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? तो वह बनी है सुरेखा यादव। सुरेखा यादव जो है वंदे भारत ट्रेन को चलाने वाली पहली महिला लोको पायलट बनी है। अगला प्रश्न है, भारत के पहले वर्टिकल लिफ्ट सी ब्रिज का नाम क्या है? तो यह नाम है न्यू पंबन ब्रिज। ठीक है, भारत के पहले वर्टिकल लिफ्ट सी ब्रिज का नाम क्या है? न्यू पंबन ब्रिज। अगला प्रश्न है, मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति को लागू करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य कौन है? तो वह है मेघालय। अगला प्रश्न है, Reliance Jio true 5G coverage प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? रिलायंस जियो ट्रू 5G coverage प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो वह है गुजरात। अगला प्रश्न है, अनाथ बच्चों के लिए भारत का पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक स्थापित करने की घोषणा की गई है, तो यह कहाँ की गई है? उत्तराखंड में। अगला प्रश्न है, भारत का पहला नगर पालिका ग्रीन बॉन्ड किसने जारी करने की घोषणा की है? तो वह किया है इंदौर ने। अगला प्रश्न है, पहली इंडियन कोस्ट गार्ड अकादमी किस शहर में स्थापित की जाएगी? तो वह की जाएगी मंगलुरु में।
अगला प्रश्न है, भारत की पहली निजी कृषि मंडी स्थापित करने का लाइसेंस किस कंपनी को मिला है? तो वह मिला है Sahyadri Sahyadri farm farmer producer company जो कि महाराष्ट्र की है। इस क्वेश्चन को फिर से मैं रिपीट करता हूँ, भारत की पहली निजी कृषि मंडी स्थापित करने का लाइसेंस किस कंपनी को मिला है? निजी कृषि मंडी, यह मिला है सह्याद्री फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी को, जो कि महाराष्ट्र की कंपनी है। अगला प्रश्न है, ड्रोन के सहारे पशुपालन के लिए विश्व में पहली बार वैक्सीन की डिलीवरी किस राज्य में की गई? तो पहली बार जो कहाँ की गई वैक्सीन की डिलीवरी, वह की गई अरुणाचल प्रदेश में। अगला प्रश्न है, भारत में पहली मेथेनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण का, जो है कहाँ किया गया? तो वह किया गया बेंगलुरु में। ठीक है, मेथेनॉल से चलने वाली। अगला प्रश्न है, भारत में पहला ठोस अपशिष्ट से हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? तो यह किया गया है पुणे में। अगला प्रश्न है, बैंक दर के आधार पर सोने की एक समान कीमतें शुरू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो वह बन गया है केरल। इसे भी आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, विश्व की पहली वैदिक घड़ी की आधारशिला किस शहर में रखी गई है? तो यह रखी गई है उज्जैन में। अगला प्रश्न है, उत्तर पूर्व का, यहाँ पे ध्यान देंगे, उत्तर पूर्व का पहला मछली संग्रहालय किस राज्य में लगाया जाएगा? तो यह लगाया जाएगा अरुणाचल प्रदेश में। अगला प्रश्न है, भारत का पहला भूमिगत स्टेशन किस शहर में बनाया जा रहा है? तो वह बनाया जा रहा है पुणे में, भारत का पहला भूमिगत स्टेशन। अगला प्रश्न है, किस नगर निगम ने भारत का सबसे बड़ा तरल अपशिष्ट उपचार संयंत्र स्थापित करने की घोषणा की है? तो वह की, की गई है तिरुपति नगर निगम के द्वारा। अगला प्रश्न है, गति शक्ति विश्वविद्यालय बड़ोदरा का पहला चांसलर कौन बने हैं? गति शक्ति विश्वविद्यालय बड़ोदरा का पहला चांसलर कौन बने हैं? तो वह बने हैं अश्विनी वैष्णव, जो कि रेल मंत्रालय अभी जो है अश्विनी वैष्णव के पास ही है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में पासपोर्ट धारकों की संख्या सबसे अधिक है? तो वह है केरल में। अगला प्रश्न है, भारत के सबसे बड़े योग केंद्र का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? भारत के सबसे बड़े योग केंद्र का निर्माण किया जा रहा है मंतलाई गांव में। मंतलाई गांव कहाँ का है? यह जम्मू कश्मीर का एक गांव है मंतलाई गांव। अगला प्रश्न है, उपग्रह संचार के लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो वह बन गया है भारत। अगला प्रश्न है, धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश कौन है? तो वह है न्यूजीलैंड। अगला प्रश्न है, एशिया की पहली हाइड्रोजन संचालित यात्री ट्रेन किस देश में शुरू की गई है? तो वह की गई है चीन में। यहाँ पे ध्यान देंगे, एशिया की पहली हाइड्रोजन संचालित यात्री ट्रेन। अगला प्रश्न है, विश्व की पहली हाइड्रोजन संचालित यात्री ट्रेन कहाँ शुरू की गई है? तो यह की गई है जर्मनी में।
अगला प्रश्न है, मधुमक्खियों के लिए टीके की मंजूरी देने वाला पहला देश कौन है? तो वह है संयुक्त अरब, संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है, यानी यूएसए। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी यात्री ट्रेन चलाने का विश्व रिकॉर्ड किस देश के ने बनाया है? तो वह बनाया गया है स्विट्जरलैंड ने। अगला प्रश्न है, संस्कृत में बनी विश्व की पहली साइंस डॉक्यूमेंट्री का नाम जो है क्या रखा गया है? तो उसका नाम रखा गया है यानम। क्या रखा गया है? यानम। अगला प्रश्न है, किस देश ने अपना पहला स्थायी ब्रिटिश भारतीय सेना स्मारक बनाने की घोषणा की है? तो वह किया गया है स्कॉटलैंड के द्वारा। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान की कौन सी फिल्म ऑस्कर 2023 के लिए जो है पहली बार शॉर्ट लिस्ट हुई है? पाकिस्तान की कौन सी ऐसी फिल्म है जो ऑस्कर 2023 के लिए पहली बार शॉर्ट लिस्ट हुई है? ठीक है, तो वो कौन सी फिल्म है? तो है जोलैंड। ठीक है, जोलैंड। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी नदी क्रूज क्रूज गंगा विलास जो है कहाँ से कहाँ तक चलाई जा रही है? विश्व की सबसे लंबी नदी क्रूज गंगा विलास जो है कहाँ से कहाँ तक चलाई जा रही है? तो चलाई जा रही है वाराणसी से डिब्रूगढ़ तक। अगला प्रश्न है, किस देश ने 2028 तक चंद्रमा पर अपना पहला बेस बनाने की घोषणा की है? तो वह किया है चीन ने। अगला प्रश्न है, भारत ने किस देश को पहली बार छह मारवाड़ी घोड़ों का निर्यात किया है? तो वह किया है बांग्लादेश को। अगला प्रश्न है, वर्तमान में दुनिया का सबसे बुजुर्ग जीवित जीवित व्यक्ति कौन बन गया है? तो बन गया है मारिया ब्रान्यास मोरेरा। कौन बने हैं? मारिया ब्रान्यास मोरेरा, जो कि स्पेन की हैं। अगला प्रश्न है, ग्लोबल फाइव ग्लोबल 500 रिपोर्ट 2023 के अनुसार विश्व का सबसे मूल्यवान ब्रांड कौन बन गया है? तो वह बन गया है अमेजन। अगला प्रश्न है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया में सबसे मजबूत पासपोर्ट जो है किस देश का है? तो वह है जापान का। अगला प्रश्न है, आम महोत्सव जुलाई 2022 में कहाँ मनाया गया? तो आम महोत्सव जो है वह लखनऊ उत्तर प्रदेश में मनाया गया। अगला प्रश्न है, कौन सी कंपनी विश्व की सबसे बड़ी पवन सौर हाइब्रिड पावर का निर्माता बन गया है? तो बन गया है अडानी ग्रीन एनर्जी। अगला प्रश्न है, विश्व के सबसे ऊंचे मतदान केंद्र का नाम क्या है? तो उसका नाम है तासीगंग, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। अगला प्रश्न है, मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उतरने वाला विश्व का सबसे बड़ा विमान का नाम क्या है? तो उसका नाम है एयरबस बेलुगा।
अगला प्रश्न है, किस सम्मेलन में लॉस एंड डैमेज कोष बनाने की घोषणा की गई है? तो यह की गई है कॉप ट्वेंटी सेवन में। अगला प्रश्न है, भारतीय सेना के किस कैंट में पहला थ्री डी प्रिंटेड जो है घर का उद्घाटन किया गया है? तो वह किया गया है अहमदाबाद कैंट में। अगला प्रश्न है, भारत का पहला निजी रूप से विकसित रॉकेट का नाम क्या है? जो कि निजी रूप से विकसित है तो उसका नाम है विक्रम एस। अगला प्रश्न है, भारत का पहला इंट्रा इंट्रानेजल कोविड वैक्सीन का नाम क्या क्या है जिसे भारत बायोटेक ने विकसित किया है? इस इस प्रश्न को मैं फिर से पढ़ देता हूँ। भारत का पहला इंट्रानेजल कोविड वैक्सीन का नाम क्या है जिसे भारत बायोटेक ने विकसित किया है? तो उसका नाम है इनकोवैक। क्या नाम है? इनकोवैक। अगला प्रश्न है, सूर्य और सौर कोरोना का अवलोकन करने वाला पहला भारतीय अंतरिक्ष मिशन का नाम क्या है? तो उसका नाम है आदित्य एल वन मिशन। अगला प्रश्न है, भारत के पहले फाइव जी सक्षम ड्रोन का नाम क्या है? तो उसका नाम है स्काई हॉक। क्या नाम है? स्काई हॉक, जो कि भारत के पहले फाइव जी सक्षम ड्रोन है। अगला प्रश्न है, भारत की पहली स्वदेशी anti submarine warfare shallow watercraft का नाम क्या है? तो उसका नाम है आईएनएस अर्नाला। अगला प्रश्न है, राशिद रोवर किस देश का चंद्र अंतरिक्ष यान है? तो वह है यूएई का। ठीक है, राशिद रोवर, राशिद जो है राशिद रोवर किस देश का चंद्र अंतरिक्ष यान है? तो वह है यूएस यूएई का। अगला प्रश्न है, टीबी का पता लगाने के लिए किसने स्वदेशी परीक्षण किट विकसित किया है? तो वह किया है माइलैब परीक्षण किट पुणे ने। अगला प्रश्न है, नासा का आर्टेमिसन वन मिशन जो है किससे संबंधित है? तो वह है चंद्रमा से संबंधित। अगला प्रश्न है, साइक्लोन वन युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच किया गया है? साइक्लोन वन युद्ध अभ्यास तो वह किया गया है भारत और मिस्र के बीच में। अगला प्रश्न है, पुरुषों की फीफा वर्ल्ड कप 2022 में पहली महिला रेफरी कौन बनी है? तो बनी है स्टेफनी फ्रेपार्ट, जो कि फ्रांस की हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी में 4000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो बने हैं विराट कोहली। अगला प्रश्न है, पहला आईसीसी अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी जो विश्व कप हुआ उसका विजेता कौन है? तो वह है भारत, जो कि पहली बार जीता है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी महिला क्रिकेट में 100 विकेट लेने वाली पहली भारतीय महिला गेंदबाज कौन बनी है? तो वह बनी है दीप्ति शर्मा। अगला प्रश्न है, भारत की तरफ से एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में पांचवां दोहरा शतक लगाने वाला सबसे युवा खिलाड़ी कौन बना है? तो वह बना है शुभमन गिल।
अगला प्रश्न है, एक दिवसीय मैच में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाला खिलाड़ी कौन बना है? तो अभी है, बना है ईशान किशन। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट मैच में पहले दिन ही 500 रन बनाने वाली पहली क्रिकेट टीम कौन बन गई है? तो बनी है इंग्लैंड की टीम। अगला प्रश्न है, भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो वह चुना गया है पीटी उषा को। अगला प्रश्न है, भारत के लिस्ट ए क्रिकेट में एक ओवर में जो है सात छक्के लगाने वाला पहला बल्लेबाज कौन बन गया है? तो वह बन गया है ऋतुराज गायकवाड़, जो कि एक ओवर में सात छक्का लगाया था। अगला प्रश्न है, एक साल में एक हज़ार टी ट्वेंटी रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो बन गए हैं सूर्य कुमार यादव। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा के लिए जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो वह है तमिलनाडु। अगला प्रश्न है, चर्चा में रहा कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य वो है कहाँ है? तो अपना उत्तर प्रदेश में है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला कोयला गैसीकरण आधारित तलचर जो है उर्वरक संयंत्र का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? तो वह किया जा रहा है ओडिशा में। अगला प्रश्न है, भारत की पहली नीलगिरी तहर प्रोजेक्ट किस राज्य में शुरू की गई है? तो वह की गई है तमिलनाडु में। भारत की पहली नीलगिरी तहर प्रोजेक्ट। अगला प्रश्न है, state of global water resources report पहली बार किस संगठन ने जारी किया है? तो वह किया गया है विश्व मौसम विभाग संगठन के द्वारा। अगला प्रश्न है, विश्व का पहला, विश्व का कौन सा सबसे बड़ा जल ज्वालामुखी जो है पिछले अड़तीस वर्षों में पहली बार फटा है? तो वह फटा है मोना लाओ, ठीक है, मोना लाओ जो कि हवाई द्वीप यूएसए में है। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने एलिफेंट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क पहल शुरू किया है? तो वह किया है तमिलनाडु ने। अगला प्रश्न है, उत्तर भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो वह किया गया है चंडीगढ़ में। अगला प्रश्न है, ग्रीन क्लाइमेट फंड स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो बन गया है तमिलनाडु। और ये अंतिम प्रश्न है, किस राज्य ने भारत की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल बनाने की घोषणा की है? तो वह वह किया गया है उत्तराखंड के द्वारा। तो दोस्तों इस प्रकार जो है हम लोग सौ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न को यहाँ पे बनाए हैं और यह प्रश्न जो है आप बार बार रिपीट करके जाइएगा, क्योंकि यहाँ से आप देखेंगे डायरेक्ट बहुत सारे प्रश्न जो है आपके परीक्षा में पूछ लिया जाएगा। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। अपना ध्यान रखें। जय हिंद।